नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आरटीआई ज्ञान यूट्यूब चैनल पर। न्यायपालिका हमारे लोकतंत्र का एक महत्वपूर्ण स्तंभ है। न्याय की कुर्सी पर बैठे व्यक्ति से अपेक्षा की जाती है कि वह निष्पक्ष, ईमानदार और जिम्मेदार हो, लेकिन जब इस पद की गरिमा पर कोई आंच आती है तो न्यायपालिका को कड़ी कार्रवाई करनी होती है। ऐसा ही कुछ हुआ bilaspur केस में, जहां छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय के न्यायाधीश आरसीएस सामंत को बर्खास्त कर दिया गया। न्यायमूर्ति आरसीएस सामंत एक अनुभवी और प्रतिष्ठित न्यायाधीश छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय में अपने न्यायिक कर्तव्यों का पालन कर रहे थे, लेकिन उनके ऊपर गंभीर आरोप लगे, जिनमें न्यायिक कर्तव्यों के निर्वहन में अनियमितता और अनुचित आचरण शामिल थे। यह मामला तब शुरू हुआ जब supreme court कॉलेजियम ने न्यायमूर्ति सामंत के खिलाफ मिली शिकायतों का संज्ञान लिया। इन शिकायतों में न्यायालय के कार्यों में पारदर्शिता की कमी और अनुचित निर्णयों के आरोप थे। supreme court कॉलेजियम ने गहन जांच के बाद राष्ट्रपति को न्यायमूर्ति सामंत की बर्खास्तगी की सिफारिश की। राष्ट्रपति ने supreme court कॉलेजियम की सिफारिश पर विचार करते हुए न्यायमूर्ति सामंत को बर्खास्त करने का आदेश जारी किया। यह निर्णय केवल एक व्यक्ति के खिलाफ नहीं था, बल्कि यह न्यायपालिका में अनुशासन और पारदर्शिता की मिसाल को स्थापित करने के लिए था। न्यायमूर्ति सामंत की बर्खास्तगी का फैसला न्यायपालिका की प्रतिष्ठा को बनाए रखने के लिए एक महत्वपूर्ण कदम माना गया। यह संदेश स्पष्ट था कि न्यायपालिका में किसी भी प्रकार के अनियमितता या अनुचित आचरण को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। यह निर्णय न्यायपालिका के भीतर एक स्वस्थ और पारदर्शी कार्य संस्कृति को बढ़ावा देने के उद्देश्य से लिया गया था। न्यायमूर्ति सामंत की बर्खास्तगी से यह स्पष्ट हो गया है कि न्यायपालिका के उच्च पदों पर बैठे व्यक्ति भी कानून के सामने उत्तरदायी हैं। यह फैसला न केवल जनता का विश्वास बढ़ाने के लिए था, बल्कि न्यायपालिका के भीतर के अनुशासन को भी सुनिश्चित करने के लिए था। यह मामला न्यायपालिका में अनुशासन और नैतिकता की महत्वपूर्णता को उजागर करता है।
न्याय की कुर्सी पर बैठे व्यक्ति से अपेक्षा की जाती है कि वह अपने कर्तव्यों का ईमानदारी से पालन करे और समाज के लिए एक आदर्श प्रस्तुत करे। दोस्तों, bilaspur केस में न्यायमूर्ति सामंत की बर्खास्तगी ने यह साबित कर दिया है कि न्यायपालिका में कोई भी व्यक्ति कानून से ऊपर नहीं है। यह एक सख्त संदेश है कि न्याय की प्रक्रिया में कोई भी अनियमितता या अनुचित व्यवहार बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।